हिंद दोस्तों, कैसे हैं आप सब? I hope आप सभी अच्छे होंगे। और आज का आपने एग्ज़ाम का एनालिसिस देखा 15 मार्च का, कैसे क्वेश्चन आपके आ रहे हैं। जैसे कि फर्स्ट शिफ्ट में आपके कुछ क्वेश्चन न्यूमेरिकल भी देखने को मिले थे, ठीक है। उसी पॉइंट ऑफ व्यू से हम यहाँ पे ये कुछ क्वेश्चन, हम टेन टू फिफ्टीन क्वेश्चन आपके सामने यहाँ पे रख रहे हैं फिजिक्स के। और इसके बाद जो नेक्स्ट हमारा वीडियो इससे आएगा न्यूमेरिकल से, वो आपके जो प्रकाश से संबंधित जो न्यूमेरिकल बनेंगे हम उनसे क्वेश्चन करेंगे। तो हम चलिए यहाँ पे डिटेल में देखेंगे सब कुछ, ठीक है। चलिए फर्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे है कि टेन के जी वस्तु के छः मीटर की ऊंचाई तक उठाया गया, दस किलोग्राम वस्तु को छः मीटर की ऊंचाई तक उठाया गया, तो वस्तु को उठाने में किया गया कार्य कितना होगा, ठीक है। तो वस्तु को उठाने में किया गया कार्य कितना होगा, अगर ऐसा क्वेश्चन आपसे पूछा जाए, क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं आपके, क्योंकि आपके देखें तो ये आपके लगभग अगर हम देखें तो फोर्टी से फोर्टी फाइव डेज तक एग्जाम चलेगा आपका, और डेली टू शिफ्ट में होना है तो क्वेश्चन कहीं से भी बन सकते हैं, न्यूमेरिकल भी क्वेश्चन बनने की संभावना है। आज के फर्स्ट शिफ्ट में कुछ क्वेश्चन देखने को मिले थे, ठीक है। तो चलिए देख लेते हैं। देखिए यहाँ पे अगर हम देखें तो आपका जो राइट आंसर हो जाएगा ना 588 जूल आपका करेक्ट आंसर होगा। कैसे होगा अभी हम देखेंगे, कैसे सॉल्व करना है। क्वेश्चन एक बार और देख लीजिए कि टेन के जी को सिक्स मीटर की ऊंचाई तक उठाया गया तो वस्तु को उठाने में कितना कार्य किया गया। देखिए इस ऐसे क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछे जाए तो कैसे आपको सॉल्व करना है। इसका आंसर आएगा 588 जूल। एक्सप्लेनेशन है कि जैसे कि m इक्वल दिया है टेन के जी, एच इक्वल यानी कि हाइट आपके दी है सिक्स मीटर। तो फॉर्मूला आप सभी को पता है कि एम जी एच फॉर्मूला जो होता है आपके, जिसमें कि अगर हम देखें एम जी एच का फॉर्मूला आपको अप्लाई करना है। टेन एम इक्वल दिया है टेन के जी, एच दिया है आपके सिक्स एंड जी आपका जो गुरुत्वीय त्वरण होता है आपका होता है कितना nine point eight metre per second square होता है, ये होता है ना आपका। तो अगर आप इसे कैलकुलेट करेंगे तो आपका आंसर क्या आएगा, 588 जूल आ जाएगा। एच जो है ऊंचाई तक वस्तु को उठाने में किया गया कार्य है, यानी कि बराबर एच ऊंचाई पर वस्तु की स्थितिज ऊर्जा। ठीक है, स्थितिज ऊर्जा का जो फॉर्मूला होता है आपके एम जी एच, यही आपको यहाँ पे अप्लाई करना है। क्वेश्चन एक बार और देख लीजिए कैसे सॉल्व करना है, ये मैंने आपको बता दिया है। किसी क्वेश्चन में आपको डाउट होता है आप कमेंट करके पूछ सकते हैं। नेक्स्ट है, एक वस्तु का द्रव्यमान टेन के जी है, उसके वेग को फाइव मीटर पर सेकंड से टेन मीटर पर सेकंड तक बढ़ाने में किया गया कार्य, किया गया कार्य ज्ञात करना है कितना हो जाएगा। तो इसका अगर हम देखें कि किया गया कार्य क्या हो जाएगा तो आप सभी को पता है कि यहाँ पे जो राइट आंसर होगा 375 जूल, 375 जूल आपका देखें तो यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा। देखिए इसके लिए क्या करना है, कैसे सॉल्व करना है, तो कार्य बराबर क्या होता है, गतिज ऊर्जा में परिवर्तन। तो गतिज ऊर्जा one point two M V square का फॉर्मूला लगेगा, ठीक है। We equal दिया है टेन और one upon two M V square, M और आपका टेन ये भी दिया है, ठीक है, एम और टेन आपका फाइव दिया है, दो आपके। देखिए क्वेश्चन क्या कह रहा है, पाँच मीटर पर सेकंड से दस मीटर पर सेकंड तक बढ़ाना है और जो आपका मास द्रव्यमान जो दिया है ना आपका वो टेन के जी दिया हुआ है, तो इसी फॉर्मूला पे रख देना है। One upon two M V square, एक बार आपके वी को टेन लेना है, एक बार वी को फाइव लेना है और सॉल्व करेंगे तो आपका फाइव हंड्रेड इससे आ जाएगा और इससे वन ट्वेंटी फाइव आ जाएगा, टोटल आ जाएगा थ्री सेवेंटी फाइव जूल। तो आपसे अगर ऐसा पूछा जाए, यहाँ पे क्या बोला गया है कि बढ़ाने में किया गया कार्य यानी कि गतिज ऊर्जा, वहाँ पे आपके देखें तो स्थिति ऊर्जा था आपके, तो ये फॉर्मूला आपको याद रखने हैं। ठीक है, स्थिति ऊर्जा एम जी एच और गति ऊर्जा one point two M V square. जैसे नेक्स्ट क्वेश्चन है कि समतल सतह पर रखे एक वस्तु पर ट्वेंटी न्यूटन का बल लगाया गया, यदि वस्तु दो मीटर की दूरी तक विस्थापित हुआ तो बल द्वारा कितना कार्य किया गया, बल द्वारा किया गया कार्य कितना है। तो यहाँ पे अगर हम देखें तो आपका राइट आंसर होगा फोर्टी जूल। कितना हो जाएगा, आप सभी को याद रखना है फोर्टी जूल। दोस्तों आप सभी इस वीडियो को शेयर जरूर कर दीजिएगा, जिससे अच्छा रिस्पांस मिलेगा, तो और भी ऐसे टॉपिक जहाँ से क्वेश्चन बन रहे हैं मैं उसमें शॉर्ट वीडियो आपको प्रोवाइड करने वाला हूँ। इसका एक वीडियो नेक्स्ट हम लेकर आएंगे। देखिए यहाँ पे क्या करना है, अगर आपसे पूछा जाए, अगर आपको दिया गया बल दिया गया ट्वेंटी न्यूटन का और दो मीटर की दूरी तक विस्थापित हुआ तो बल द्वारा कितना किया गया कार्य कितना है, तो आपसे डायरेक्टली कैसे आपको सॉल्व करना है इसे, डायरेक्टली आपको क्या लगाना है, कार्य बराबर बल गुणे दूरी, कार्य बराबर बल गुणे दूरी, और आपको दिया गया ट्वेंटी एंड टू, और डायरेक्टली आप लगा सकते हैं फोर्टी जूल, फोर्टी जूल आपका आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन देख लीजिएगा कैसे आपके फॉर्मूले अप्लाई करने हैं, ये आपको देखना है यहाँ पे। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि बीस जूल गतिज ऊर्जा रखने वाले सौ ग्राम द्रव्यमान वस्तु का क्या वेग होगा। यहाँ पे वेग निकालना है आपको, यहाँ पे क्या निकालना है, वेग निकालना है। तो वेग कैसे निकालेंगे आइए देख लेते हैं। यहाँ पे जो आपका राइट आंसर होगा सबसे पहले ट्वेंटी मीटर पर सेकेंड आपका राइट आंसर है, ट्वेंटी मीटर पर सेकेंड। देखिए द्रव्यमान आपको दिया गया हंड्रेड ग्राम, ठीक है, अगर किलो में इसे परिवर्तित करेंगे तो जीरो पॉइंट वन के जी आ जाएगा। तो गतिज ऊर्जा का फॉर्मूला क्या होता है, one point one by two M V square, one by two M V square. बस इसी में अप्लाई कर देना है। गतिज ऊर्जा ट्वेंटी आपको दी गई है and one by two M M दिया गया zero point one and V square आपको वेग निकालना है, ठीक है, वेग निकालना है। तो यहाँ पे अगर हम देखें वेग आपको निकालना है और आप यहाँ पे देखेंगे कि we square equal क्या आ जाएगा, फोर हंड्रेड आ जाएगा। तो we equal क्या आ जाएगा, twenty metre per second, V equal आ जाएगा ट्वेंटी मीटर पर सेकेंड, क्योंकि one upon two M V square यहाँ पे आपको दिया गया है, एम बी स्क्वायर, और यहाँ पे वी आपको निकालना है, वेग निकालना है। तो आप सभी इस तरह से आंसर कर सकते हैं। नेक्स्ट इस तरह से क्वेश्चन भी आपके एग्जाम में बन सकता है कि टेन एच पी मशीन को एक घंटे तक चालू किया गया, तो मशीन द्वारा कुल कितने जूल ऊर्जा का खपत किया गया, कुल कितने जूल ऊर्जा का खपत किया गया। तो आप सभी को सबसे पहले आंसर क्या आएगा यहाँ पे twenty six thousand eight five six kilo joule. कैसे सॉल्व करेंगे इस क्वेश्चन को, आप सभी को पता है कि वन एच पी बराबर कितना होता है, तो वन एच पी बराबर आप सभी को पता है सात सौ छियालीस वाट होता है, ठीक है। टेन एच पी बराबर कितना हो जाएगा, ten into seven forty six watt, तो टोटल आएगा seven four six zero watt. And one watt hour बराबर कितना होता है, छत्तीस सौ जूल होता है, क्योंकि आंसर आपको जूल में चाहिए। तो चौहत्तर सौ साठ वाट घंटे और आपके चौहत्तर सौ साठ इंटू छत्तीस सौ जूल कर देंगे, इसे सॉल्व करेंगे, किलो जूल में आपका आंसर आ जाएगा। इस तरह से अगर आपसे पूछा जाए तो आपको ऐसे हल करना है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पे एक मी-, एक मीनार की ऊंचाई 15 केजी पर का चट्टान रखा हुआ है, यदि इस मीनार की ऊंचाई 100 मीटर है तो चट्टान को मीनार की ऊंचाई तक ले जाने में कितना कार्य किया गया। अगर आपसे ऐसा क्वेश्चन पूछा जाए एग्जाम में, देखिए आपको थोड़ा सा लेवल हाई करके ही चलना पड़ेगा, ठीक है, जिससे कि आपके अगर उससे क्वेश्चन आपकी, क्योंकि अगर आपसे क्वेश्चन कहीं से भी बन सकते हैं, ठीक है, तो ऐसे इसीलिए मैंने ये क्वेश्चन यहाँ पे आपके लिए लाए हैं। तो आप सभी यहाँ पे आंसर देखेंगे कितना आ जाएगा, 14,700 जूल, ठीक है। कैसे आएगा देखिए, चट्टान का स्थिति ऊर्जा क्या दिया गया है, स्थिति ऊर्जा दिया गया है, एम जी एच का फॉर्मूला होता है, एम जी एच में अप्लाई कर देना है। एम इक्वल दिया गया है आपको कितना, एम इक्वल दिया गया है आपको क्वेश्चन में 15 के जी, तो एम इक्वल 15 एंड आपके जो यहाँ पे दिया गया 100, 100 यानी कि आपके देखें तो ऊंचाई हाइट हो जाएगी 100 मीटर और 9.8 मीटर आपका देखें तो ये यानी कि जी हो गया, ठीक है। तो आप इसे सॉल्व करेंगे 14,700 जूल आपका राइट आंसर हो जाएगा। चट्टान को 100 मीटर की ऊंचाई तक उठाने में किया गया कार्य, 100 मीटर की ऊंचाई पर चट्टान का स्थितिज ऊर्जा, ठीक है। एक से दो बार अगर आप देख लेंगे ना इस वीडियो को तो आप सभी क्वेश्चन को कर पाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं, 0.5 ग्राम का एक वस्तु 8 मीटर पर सेकंड वेग से गतिशील है तो वस्तु का गतिज ऊर्जा कितना होगा। क्वेश्चन बनेंगे इसी से बनेंगे। गतिज ऊर्जा यहाँ पे पूछा गया है तो गतिज ऊर्जा इसका सबसे पहले राइट आंसर देखें कितना आ जाएगा, 0.016 जूल, ठीक है। तो आप सभी यहाँ पे गतिज ऊर्जा का फॉर्मूला लगाएंगे तो one by two M B square इसका फॉर्मूला होता है। 0.5 ग्राम दिया गया, इसे केजी में चेंज करेंगे तो 0.0005 केजी आ जाएगा। One by two M B square eight का सिक्सटी फोर एंड टू से आप देखेंगे तो यहाँ पे जब इसे सॉल्व करेंगे, क्योंकि जीरो पॉइंट में लगा हुआ है तो डिवाइड आप कैलकुलेशन करेंगे तो 0.016 जूल आपका यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपको यहाँ पे किसी वस्तु के संवेग में 50% की वृद्धि की गई तो गति ऊर्जा में कितनी वृद्धि होगी, ये आपसे पूछा गया है। कितनी हो जाएगी, 125, 125% की वृद्धि होगी। कैसे सॉल्व करना है, इसमें फॉर्मूला लगे संवेग बराबर एम बी, चूंकि एम का मान में परिवर्तन नहीं होगा इसलिए वी का मान में 50% की वृद्धि होगी, तो नया वेग v equal v by two या थ्री बाई टू। यहाँ पे आप सभी इसके थ्रू गति ऊर्जा में वृद्धि आप इसे जब सॉल्व करेंगे तो देखिए प्रतिशत में जब वृद्धि यहाँ पे निकालना है तो आपको क्या करना है, सबसे पहले तो आप इसे सॉल्व करेंगे, इस कैलकुलेशन को गति ऊर्जा में वृद्धि one point two M B square लेके three by three V upon two and M B square, इसे जब सॉल्व करेंगे तो आपका आंसर आएगा फाइव बाई फोर। यहाँ से आपका one by two M B square five by four आएगा। इस फाइव बाई फोर से five by four divide one into hundred करेंगे तो फाइव इंटू ट्वेंटी फाइव यानी वन ट्वेंटी फाइव परसेंट आपका यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। इसमें कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट आपको देखना है कि यदि 10 में 50% की वृद्धि करनी है तो 15 होगा, ठीक है, यानी कि फाइव इंटू टू।
इक्वल फाइव या दोनों में से कोई भी संख्या पचास परसेंट की वृद्धि करने में गुणनफल क्या हो जाएगा, पंद्रह हो जाएगा, ठीक है। तो यदि अगर हम देखें यहाँ पे यदि ये कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट है, जैसे दो में यदि फिफ्टी परसेंट की वृद्धि करनी है तो क्या हो जाएगा, तीन हो जाएगा, यानी कि फाइव थ्री इंटू फिफ्टीन। इसी तरह से पाँच में अगर पचास परसेंट की वृद्धि करनी है तो सेवन पॉइंट फाइव होगा, सेवन पॉइंट फाइव से टू हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे अगर हम देखें तो फिफ्टीन आ जाए। कुछ एक्स्ट्रा एक्स्ट्रा पॉइंट यहाँ पे ये बताया गया, अगर आपसे कुछ एक्स्ट्रा पूछा जाए यहाँ पे, जैसे कि आपके पचास परसेंट की वृद्धि की गई है किसी वस्तु के संवेग में तो वन ट्वेंटी फाइव हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विराम अवस्था से टेन के जी के वस्तु पर टेन न्यूटन का बल यहाँ पे चार सेकंड के लिए लगाया गया, तो बल द्वारा किए गए कार्य की गणना करना है। तो क्या हो जाएगा आपका आंसर, एटी जूल आपका आंसर होगा, एटी जूल आपका आंसर हो जाएगा। कैसे सॉल्व करना है, डायरेक्टली फॉर्मूला में रख देना है, एफ इक्वल टेन न्यूटन दिया गया है, तो मास दिया गया टेन के जी, तो A equal F upon M हो जाएगा, तो टेन अपॉन टेन यानी कि one M metre second square. इससे फिर रखना है आपको S equal U T plus one upon two A T square के फॉर्मूले में, तो यू जीरो है आपका, टी वन है, one by two, one into four, तो जीरो प्लस एट यानी एट मीटर आ जाएगा। और फिर कार्य निकालना है तो F into D force, and यहाँ पे देखें तो टेन टेन इंटू एट यानी कि eighty joule, S equal D equal दूरी, तो एक तरह से एटी जूल आपका यहाँ पे राइट आंसर आ जाएगा। इस तरह से आपको सॉल्व करना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि बीस मीटर ऊंचे किसी जल मीनार पर कुल आपके आठ हज़ार के जी जल है, तो जल को ऊपर उठाने में कितना कार्य किया गया, ये क्वेश्चन आपका है। तो यहाँ से अगर हम देखें कितने जूल में आंसर करना है तो fifteen sixty eight, fifteen thousand sixty eight hundred thousand joule अगर हम देखें तो राइट आंसर होगा। डायरेक्टली इसमें कुछ नहीं करना है, स्थिति ऊर्जा का फॉर्मूला होता है M G H, M G H में रख देना है twenty into eighty thousand nine point eight, आप डायरेक्टली आंसर कर पाएंगे। लास्ट क्वेश्चन कर लेते हैं, यहाँ से क्वेश्चन आपके बन सकते हैं जितने मैंने क्वेश्चन आपको यहाँ पे कराए हैं, ठीक है। और इस वीडियो को आप सभी शेयर जरूर कीजिए। देखिए ए और बी दो वस्तु समान वेग से गतिशील हैं, ए का वजन बी से दस गुना अधिक है, तो ए और बी की गति ऊर्जा का अनुपात क्या होगा, तो इसका जो राइट आंसर होगा ना टेन रेशियो वन हो जाएगा। कैसे आएगा ये भी आपको मैं बता देता हूँ। देखिए माना बी का द्रव्यमान एम है तो ए का द्रव्यमान टेन एम हो जाएगा, तो गति ऊर्जा अपॉन गति ऊर्जा ए का और बी का, तो दोनों को one by two into ten metre into V square and one by two M into V square, divide करेंगे तो आपका आंसर आएगा ten ratio one, ten ratio one. तो ये थे आज के हमारे इसके क्वेश्चन, ठीक है। आपके फिजिक्स से अगर न्यूमेरिकल बनता है इस टॉपिक से, दोस्तों वीडियो को लाइक करना मत भूलिएगा, लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा। और आपको ऐसा लगता है कोई टॉपिक जो अभी एग्जाम में पूछे गए क्वेश्चन, तो आप कमेंट करके बता सकते हैं। स्पेशली मैं उसी टॉपिक पे क्वेश्चन आपको देने वाला हूँ, ठीक है। तो शेयर कीजिएगा, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.